तो मैं धोकला जोईच अमैं धोकला ना इतनी गुजराती मेरे को आती तो मैं गुजरात शिफ्ट नहीं हो जाता वैसे हैं बड़े प्यारे लोगों उनका खाना बहुत प्यारा है अगर गुजरात में आप चले जाओ किसी के ब्रेकफस्ट टेबल बैठ जाओ एक दिश कभी जाएंगे पेट भर जाएगा मन भर जाएगा लेकिन डिशिस खत्म नहीं होगी ऐसी एक डिश आज आपके लिए धोकला पूरे इंडियाव बनता है लेकिन गुजरात की फेवरेट है धोकला के लिए बेसन बहुत जरूरी है बेसन सही बनता है साथ में इसमें डालेंगे और इसी हल्दी क्योंकि वो ढोकला का जो ब्यूटिफुल सा कलर होता है न वो इससे आता अच्छा और एक चीज यह है कि इसमें डेलेगा थोड़ा सा बेकिंग पाउडर और बेकिंग पाउडर के उपर में हमें डालना है थोड़ा सा नीम्बू का जूस यह देखें क्या ह थोड़ा सा थोड़ा सा तेल और फिर इसे अच्छी तरह हमें मिक्स करना है विस्क करना है ताकि यह एक बढ़िया स्मूध बैटर बन जाए लंब्स बिल्कुल नहीं होना जीन दिया विसे सिंपल लोग हैं सिंपल खाना है एक ही इंग्रीडियेंट से कई सारी डिशिस बन जाती पैटर फ्लोइंग कंसिस्टेंसी होना चाहिए ना ज्यादा थिक ना ज्यादा थिन अब इसे एक घंटे तक रेस्ट करना पड़ेगा ताकि जो यह बेकिंग पाउडर हमने डा हो गया है थोड़े से बबल्स दिखने शुरू हो गए है अब इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर और थोड़ा सा इनो इनो से ढोकले में अच्छा राइज आता है हलका से लेमन जूस और नमक देख रहे हैं अब क्या हुआ रियक्शन यह बन गया फ्लाफी अब एक केक टिंट में थोड़ा सा ओई लगाए जाएगा ताकि धोकला जो है वो चिपके ना और उसके अंदर पूरे टितरे डालके यह से स्टीम कर देंग इसको बैठर रिक्दम लाइट हो चुका है स्टीमर रेड़ी है उसके अंदर यह बैठने के लिए प्लेट और यह गया अंदर अब कम से कम भी 15 मिनट के लिए स्टीम होएगा यह से राइस होगा फलफी होगा मज़ेदार होगा लेकिन मज़ेदार के लिए इसमें एक तड़का जाएगा वो तड़का बनाना बहुत अब तड़के के लिए थोड़ा सा तेल मस्टरड सीट्स साथ में डालेंगे कटीवी हरी मिर्च यानि कि हाफ कटीवी हरी मिर्च साथ ही में डा दूँगा थोड़ा सा सेसमे सीड जानी कि तिल के दाने और थेर साड़ा कड़ी पत्ता अब इस तड़के में डालेंगे पानी येस क्योंकि इस पानी में जाएगी चीनी PCV चीनी ये बनेगा मीठा चाशनी बोलते हैं इसको वो लोग इसमें हलका सा नमक जाएगा निम्बू जूस जाएगा और ये तड़का तयार हो चुका है निम्बू जूस नमक वाँ खट्टा, मीठा, हलका सा तीखा एक्सेकली वाँटिए एय वाँटुमा इचेक ना जरूरी है क्योंकि हुआ है की नहीं हुआ अब इसे निकाला जाएगा आप ग्टार हमारा ढोकला जो है बिल्कुल तयार है अभी इसमें जो चाश्नी हमने बनाई थी उससे करना इसे सोक तमय आपो गुजरात्मा डोकला ये बन गया इतना सिंपल था आपके सामने जटपट बन गया शेफ अजे चोपड़ा आपकी मदद कर रहे हैं आपके लिए चीजों को सिंपल बना रहे हैं और बढ़िया टेस्टी रेसिपी आप जटपट तयार टेस्टी गजब बनाओ शेर करो